जय हिंद बच्चों। सबसे पहले तो आप सभी का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। बहुत छोटा सा ये वीडियो और English Literature के ऊपर मैं चर्चा करने वाला हूँ। मैं आपको पहले ही बता दूँ बेटा कि English Literature मेरा सब्जेक्ट नहीं है। मैं बस आप लोगों की गाइडेंस के लिए और एक पर्सनल मोटिवेशन के लिए आप लोग के साथ ये चीज़ें साझा कर रहा हूँ। पेपर का नाम इंग्लिश पोएट्री एंड ड्रामा है और मैं आपको बता दूँ कि तीन सेक्शंस में डिवाइडेड है। जितने भी यहाँ पर क्रिएशंस हैं उसमें आप लोग एक चीज़ जो देखोगे वो ये कि एक तो आपको सबको ये याद रखना है कि कौन सी पोइट्री किसने लिखी है, कौन सी पोएम किसने लिखी है, कौन सा ड्रामा किसने लिखा है, ऑथर्स के नाम आपको अच्छे से रीड करने हैं। वही तीन सेक्शन हैं। ध्यान रहे क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व होता है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि इसमें सात पैसेज होते हैं जिनमें से कोई चार आपको अटेम्प्ट करने होते हैं और ये बीस नंबर का होता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और मैं पहले पांचवी यूनिट को इसलिए लेता हूँ क्योंकि ये जो है थ्योरी का क्वेश्चन है और ये आपको करना चाहिए मेरे हिसाब में, क्योंकि एक बीस नंबर का यहाँ से आपको मिल जाएगा और एक आपको दस नंबर का, तो तीस नंबर आप यहाँ से ला सकते हो। तो एक तो जैसे लिटरेरी हिस्ट्री की यदि हम लोग बात करें तो मेरे सामने दोनों को आप याद कर लो, द विक्टोरियन पीरियड भी याद कर लो और features of the twenty century literature भी याद कर लो। इससे आपको फ़ायदा ये होगा। अच्छा, इसमें आप लोग बिल्कुल ईयर वाइज और ऐसे डायग्राम, फ्लो चार्ट इनका यूज करके बना बताओगे ना तो you can get the more marks. अच्छा, एक चीज़ आप यहाँ से जो देख सकते हो या कर सकते हो, जैसे लिटरेरी टर्म है, लिटरेरी टर्म में एक तो ड्रामेटिक मोनोलॉग पैराडॉक्स को ज़रूर देख करके जाएं आप लोग, एक आप लोग नॉवेल को देख करके जाएं और एक मुझे लगता है कि शॉर्ट स्टोरी को देख करके जाएं, आपको क्वेश्चंस यहाँ से मिल जाएंगे। इसके बाद देखिए जो यूनिट फोर है, जहाँ दो ही दे रखे हैं ना, अब आप इनमें से इब्सन और सौ में से किसी एक का द एप्पल कार्ट भी आप पढ़ सकते हो, एप्पल कार्ट में से क्वेश्चन आता ही है तो किसी, लेकिन देखिए ध्यान रहे डिटेल्ड स्टडी की बात की गई है तो यहाँ गैस लगाना एक प्रकार से बेवकूफ़ी होती है ना, you can understand the term. तो एप्पल कार्ट में से आप लोग देख सकते हो। इसी प्रकार से अब यहाँ ऊपर वाले में तीन है तो आप लोग जो है प्रिलॉड्स में देख सकते हो या फिर आप in memory of Y V Yeats देख सकते हो, मतलब कोई भी दो आप पढ़ लो, एक को छोड़ सकते हो आप चाहें तो। आ, ये इसमें चार है तो चार में से कोई दो आप लोग यदि देखोगे मेरे हिसाब में तो एक तो the wild swan at Cooley आप लोग देख सकते हो यीट्स की, और रूपलैंड ब्रुक की सॉल्डर आप देख सकते हो जिसमें से हर साल क्वेश्चन आता है। यूनिट फोर की बात करें हम लोग तो द लोटस ईटर्स आप ये देख सकते हो अल्फ्रेड लॉर्ड्स की, और इसके अलावा जो है रॉबर्ट ब्राउन की द लास्ट डचेज भी आप लोग देख सकते हो। यहाँ से भी प्रश्न मिलने की पूरी पूरी संभावना है। कोई भी दो यूनिट आप पूरी पढ़िए जिससे कि वहाँ से आपको दो क्वेश्चन बीस बीस नंबर के मिल जाएं। ये रणनीति आपकी होनी चाहिए और उसी हिसाब से आप लोग पढ़ाई कीजिए।
Wishing you all the best और good luck. Thanks to all of you बेटा। Thank you so much.